क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर बारह। क्वेश्चन कह रहा है कि यदि ए दो कॉमा माइनस दो और बी तीन कॉमा सात दो बिंदुएँ हों तो रेखाखंड ए बी को एक्स वाई किस अनुपात में बांटेगा यदि two x plus y minus four बराबर ज़ीरो हो। चलिए देखते हैं, एक ए बिंदु ले लेते हैं जिसका निर्देशांक है टू कॉमा माइनस टू और एक मैं बी बिंदु ले लेता हूँ जिसका निर्देशांक है आपके पास तीन कॉमा सात। अच्छा, इन दोनों को मिलाने वाली रेखा जो है वह ए बी है, ठीक है। इस रेखाखंड ए बी पर एक बिंदु है, इसका नाम मैं सी ले लेता हूँ जिसका निर्देशांक है एक्स वाई। माना सी एक्स वाई रेखाखंड रेखाखंड ए बी को ए बी को के अनुपात एक के अनुपात में अनुपात में बांटती है। ये हमेशा आपको बता रखे हैं कि अनुपात वन ही माना जाता है, ठीक है। तो यह आपका एक्स वन वाई वन, यह आपका एक्स टू वाई टू, ठीक है, और यह के अनुपात एन एम अनुपात एन आ जाएगा। तो विभाजन सूत्र से यहाँ लगाएँगे, विभाजन सूत्र से, विभाजन सूत्र तो आपको पता ही है, यानी कि आप यहाँ पे एक्स कॉमा वाई यही ना निकलेगा, एक्स कॉमा वाई बराबर में लिख सकते हैं एम, एम के जगह पे क्या है तो एम के जगह पे है यहाँ पर के, एक्स टू के जगह पे है थ्री प्लस एन के जगह वन और एक्स वन के जगह पे टू बटा में k plus one, m plus n. चलिए फिर के इंटू सेवन और plus one into minus two और बटा में के प्लस वन। चलिए यहाँ पे सॉल्व करोगे तो आ जाएगा थ्री के प्लस टू बटा में k plus one, seven k minus two बटा में के प्लस वन, ठीक है। तो यहाँ से हमने x और y का मान निकाली, ये x का मान है, यह y का मान है। चूंकि हमारे पास एक समीकरण दिया गया है, चूंकि हमारे पास समीकरण है दो एक्स प्लस वाई माइनस चार बराबर जीरो और ये एक्स वाई के मान है, तो यहाँ पे मैं x और y का मान नहीं रख सकता हूँ, बिल्कुल यहाँ रख सकते हैं, है ना जी। चलिए यहाँ रखते हैं x और y का मान, टू इंटू एक्स के जगह क्या हो जाएगा थ्री के plus two, three k plus two बटा में के प्लस वन, और y के जगह पे सेवन के माइनस टू बटा में के प्लस वन माइनस फोर बराबर में जीरो। चलिए एक काम करते हैं, यहाँ सबका एलसीएम ले लेते हैं, के प्लस वन बराबर में जीरो है, जीरो रहने दो। यहाँ भाग करोगे ये क्या आएगा, एक जाके ऊपर गुना करेगा, ऊपर गुना कर दो तो आ जाएगा सिक्स के और प्लस में फोर प्लस, यहाँ भाग करेगा एक एक जाके इसमें गुना करेगा तो सेवन के माइनस टू। चलिए यहाँ कुछ नहीं, नीचे तो वन है, वन में इससे भाग करेंगे k plus one, k plus one जाके उसमें गुना करेगा तो फोर के माइनस फोर, ये जाके जीरो में गुना करेगा जीरो हो जाएगा। ऊपर सॉल्व करते हैं तो यहाँ देखो छः के और सात के, और यह माइनस का चार के। तो आपका कितना हो जाएगा यहाँ पे? तो छः सात तेरह तेरह में से चार गया नौ के, ठीक है। चलिए, और यहाँ देखो चार और प्लस चार और माइनस चार, ये कट जाएगा, कट जाएगा ना जी, बिल्कुल कट जाएगा। और आपका माइनस का दो बराबर में यह जाकर ज़ीरो हो जाएगा, हो जाएगा ना। अच्छा, नाइन के बराबर में दो, यानी कि के का मान आ जाएगा दो बट्टा में नौ, दो बट्टा में नौ, यानी कि अनुपात आपका दो अनुपात नौ आ गया। समझ गए? चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। Question number.